हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है which of the following fraction are equivalent. हमें इसमें देखना कौन सा इसमें से इक्विवेलेंट है। देखो सिक्स अपॉन टेन इक्विवेलेंट मतलब इक्वल, और नाइन अपॉन फिफ्टीन। अब मुझे देखना ये न्यूमिनेटर होता ये डिनोमिनेटर होता, मुझे देखना सेम नंबर की टेबल में आ रहा है क्या? बिल्कुल सिक्स और टेन किसकी टेबल में आता? थ्री की, टू की टेबल में, सॉरी टू थ्री जा सिक्स और टू फाइव जा टेन, तो ये तो हो जाएगा हमारा थ्री अपॉन फाइव। अब मुझे देखना नाइन और फिफ्टीन किसके टेबल में आता? भाई थ्री के टेबल में आता, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फाइव जा कितना होता? फिफ्टीन, तो ये भी हमारा क्या आ रहा? थ्री अपॉन फाइव। भाई थ्री अपॉन फाइव, ये भी थ्री अपॉन फाइव, तो ये हमारा हो गया equivalent fraction, इसको हम कहते हैं equivalent fraction. ओके, अब यहाँ वही देखना भाई, देखो कितना है sixteen upon twenty four equal में टू अपॉन थ्री। मुझे देखना है क्या सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फोर क्या सेम नंबर के टेबल में आता? अगर हम देखेंगे भाई ये भी एट के टेबल में आता और ये भी हमारी एट के टेबल में आता। एट से इसको डिवाइड करेंगे, एट टू जा सिक्सटीन और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो देखो टू अपॉन थ्री और ये भी टू अपॉन थ्री, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा? Equivalent fraction हो जाएगा। ओके, यहाँ देखेंगे हम कितना है twenty five upon thirty six और इक्वल में कितना फाइव अपॉन सिक्स। अब मुझे देखना क्या ट्वेंटी फाइव और thirty six same number table में आता है? भाई ये तो फाइव के टेबल में आता है लेकिन ये नहीं आता, ये सिक्स के टेबल में आता है ये नहीं आता, तो हम कह सकते हैं ये equivalent fraction नहीं है। ठीक है, तो क्या not a equivalent fraction, not a equivalent fraction, ये हमारे equivalent fraction नहीं है क्योंकि ये कट के ये आ ही नहीं सकता। ओके, अगर हम देखेंगे सेम टेबल में आना चाहिए, जैसे फाइव से कट रहा तो ये फाइव से कटना चाहिए, ये फाइव से कट सिक्स से कट रहा ये भी सिक्स से कटना चाहिए, तभी जाके होगा। अब यहाँ देखो सिक्स अपॉन एट है और यहाँ twenty one upon twenty eight, बस सेवन के टेबल में आता है कि नहीं आता? सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अब देखो ये टू के टेबल में आया, टू थ्री जा सिक्स और टू फोर जा एट, देखो थ्री अपॉन फोर और यहाँ भी थ्री अपॉन फोर, तो ये हमारा equivalent fraction हो गया। अब यहाँ देखो eight upon twelve equal to करना हमें फोर्टीन अपॉन ट्वेंटी वन, भाई एट वन जा एट, सॉरी फोर टू जा एट, फोर की टेबल में आया फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और यहाँ सेवन टू जा और सेवन थ्री जा, भाई यहाँ टू अपॉन थ्री और ये भी two upon three equivalent fraction हो गया। अब देखो three upon four equal to करना twenty one upon twenty four, क्या ये सेम टेबल में आता है? बिल्कुल आता है, थ्री की टेबल इससे भी डिवाइड हो जाता है, थ्री की टेबल में ये भी आ जाता है, तो थ्री अपॉन फोर तो ऐसे ही है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, भाई यहाँ तो थ्री अपॉन फोर है, यहाँ सेवन अपॉन एट, तो नॉट इक्विवेलेंट, ये इस, इसका मतलब ये इक्वल है और नॉट इक्विवेलेंट। अगर हमें नॉट करना है तो इसमें क्रॉस कर देते, नॉट इक्विवेलेंट का fraction हो, हो जाता है।